हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी को बता दें कि जो भी छात्र यूपी टीजीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो चाहे फिर सामाजिक विज्ञान हो, कला हो, जीव विज्ञान हो, गृह विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, हिंदी विज्ञान, किसी भी सब्जेक्ट की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी लोगों के लिए अग्रवाल पब्लिकेशन लेकर आया है बिल्कुल नए पाठ्यक्रम पर और बिल्कुल महत्वपूर्ण क्वेश्चन का practice set, जिसमें आपको पंद्रह सॉल्व practice set और चार जो है आपको सॉल्व practice set मिल जाएंगे। इसमें आपके जो अग्रवाल जो एग्जाम कार्ड है चौबीसों घंटे उपलब्ध है, जहां पर आप सभी लोगों को कैसे परीक्षा को बीट करनी है, उन सभी की स्ट्रेटजी, साथ साथ आपको करंट अफेयर कैसे रीड करना है, वो सारी चीजें आपको यहां पर मिल जाती हैं। आप सभी लोगों को बेस्ट गाइडेंस भी आपको यहां पर दी जाएगी। करंट अफेयर्स की हंड्रेड परसेंट सटीक तैयारी करने में भी आपका एग्जाम कार्ड जो है वो काफी ज्यादा मदद करने वाला है। ठीक है, तो आप लोग इसको जाकर ले सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। किसी भी सब्जेक्ट का बेहतरीन practice set है और महत्वपूर्ण प्रश्नों का पूरा का पूरा संग्रह है इसमें। ठीक है, सबसे पहली अपडेट है यहाँ पर b.ed entrance exam को लेकर के, admit card को लेकर के, कितने admit card आपको सेंटर पर ले जाने हैं, उन सभी के बारे में यहाँ पर अपडेट निकल कर आई है। सबसे पहले तो जो भी छात्र b.ed entrance exam की परीक्षा देने जा रहे हैं और इस बार B.Ed 2022 में एडमिशन लेने जा रहे हैं, सबसे पहले तो वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आप सभी लोगों को परीक्षा से लेकर के काउंसलिंग तक, फिर उसके बाद B.Ed फर्स्ट ईयर या सेमेस्टर वाइज जो भी आपका एग्जाम होगा, जिस भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेंगे, हर एक जगह की सारी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। तो सभी लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आने वाले काउंसलिंग में भी कोई दिक्कत ना हो। कैसे डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, कैसे डॉक्यूमेंट्स बनवाने हैं, किस हिसाब से कॉलेज सेलेक्ट करने हैं, किस हिसाब से आपको सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना है, वो सारी की सारी चीजें आपको इस चैनल के माध्यम से बताई जाएंगी। तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए हम पढ़ लेते हैं पहले आज की अपडेट के बारे में। लिखा है B.Ed प्रवेश परीक्षा को प्रवेश पत्र की दो प्रतियां रखे साथ। B.Ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए 25 जून से प्रवेश पत्र डाउनलोड होने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो 25 जून को आप सभी लोगों का जो है admit card जो है डाउनलोड हो जाएगा। परीक्षा आपका तय समय पर ही होगा। आवेदक विश्वविद्यालय की वेबसाइट www.mjpru.ac.in पर लॉगिन कर अपनी आवेदन पत्र की पंजीकरण संख्या भरकर प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र की दो प्रतियां प्रिंट करवाने का निर्देश दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन पत्र में अभ्यर्थी ने जिस फोटोग्राफ को अपलोड किया है उसी फोटोग्राफ को प्रवेश के प्रिंट आउट में निर्धारित स्थान पर चस्पा करें और निर्धारित स्थान पर अपने हस्ताक्षर करें। निर्धारित स्थान पर अपनी दोनों तर्जनी का निशान भी लगाना है। प्रवेश परीक्षा के दिन अभ्यर्थी को प्रवेश पत्र की एक जैसी दो प्रतियां लानी है। तो कोई दिक्कत नहीं, जब आपका प्रवेश पत्र आ जाएगा फिर आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, किस हिसाब से परीक्षा होगी, वो सारी चीजें आपको इस चैनल के माध्यम से बताई जाएंगी। तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगली अपडेट की हम बात करते हैं rrb, rrb ntpc का जो आपका आंसर शीट है वो कल जारी कर दिया गया है। rrb ntpc की अगर हम बात करें तो ntpc में जो छात्र पहले ये बता रहे थे कि मैंने 90 अटेम्प्ट किया है, मैंने 100 अटेम्प्ट किया है, उसमें इक्का दुक्का लोगों को अगर छोड़ दिया जाए तो 90 वाले सीधे 70 से नीचे आ चुके हैं। जैसा कि मुझे कल कमेंट के माध्यम से जो मुझे पता चला कि वहाँ पर छात्र यही कहते सर मेरा 15 क्वेश्चन गलत है, मेरा 17 क्वेश्चन गलत है, मेरा 18 क्वेश्चन गलत है। तो अगर किसी छात्र ने नब्बे क्वेश्चन किया है और उनका पंद्रह क्वेश्चन गलत हो जा रहा है तो ज़ाहिर सी बात है उसके सही क्वेश्चन बचे पचहत्तर और एक बटा तीन निगेटिव मार्किंग होने के बाद पाँच नंबर उसका माइनस हो जा रहा है, यानी उसके सीधे नंबर जो है सत्तर के नीचे जो है पहुँच जा रहे हैं। ऐसे में जो cutoff है, cutoff भी जो बहुत सारे छात्र परेशान है कि अस्सी cutoff जाएगी, पचहत्तर छिहत्तर cutoff जाएगी, उन लोगों को मैं बता दूँ cutoff पर तो फिलहाल मैं अभी वीडियो नहीं बना रहा हूं, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूं कि इतनी cutoff नहीं जाएगी जो सभी लोग पहले बता रहे थे। अटेम्प्ट कर कर जब आए थे कि मैंने नब्बे अटेम्प्ट किया, पंचानवे अटेम्प्ट किया, पचासी से नीचे cutoff नहीं जाएगा, उन सभी लोगों को मैं बता दूं कि cutoff जो है कम जाएगी, क्योंकि जो लोग नब्बे अटेम्प्ट किए थे वो पंद्रह क्वेश्चन सोलह क्वेश्चन गलत कर चुके हैं। कल जब आंसर शीट आई है उसके बाद से सभी लोगों की जो बातें हैं वो अलग अलग तरीके से अब निकल कर आना शुरू हो चुकी हैं। जो पहले नब्बे बता रहे थे अब वो यही पूछ रहे हैं कमेंट में आने के बाद में कि सर क्या पैंसठ पर मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। तो ऐसे में आप लोग भी अगर ntpc का पेपर दिए हो तो एक बार कितने क्वेश्चन आपके सही जा रहे हैं, रॉ मार्क आपके कितने आ रहे हैं, यानी कि निगेटिव वगैरह काटने के बाद में आप कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे आप सभी लोगों से एक अच्छी एनालिसिस मिल सके और इस चैनल के माध्यम से बिल्कुल सटीक cutoff आपको बताया जा सके, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से जो भी cutoff बताई जाएगी वो हंड्रेड परसेंट सही रहेगी। तो इसीलिए इस चैनल पर cutoff थोड़ी लेट आएगी, लेकिन cutoff जो भी आएगी वो बिल्कुल सही आएगी। ठीक है, चलिए वहीं पर आते हैं हम लोग अपनी यूपी ट्रिपल एस सी पेट 2022 विज्ञापन को लेकर के। आपको पता है कि आपका यूपी ट्रिपल एस सी पेट की जो सॉरी जो पेट का पेपर है वो आपका सितंबर में लगा हुआ है। ऐसे में उम्मीद ये है कि आप सभी लोगों का जो इसका notification है वो आपका इसी जून के महीने में आ जाएगा, और अगर जून के महीने में नहीं आएगा तो जुलाई के पहले हफ्ते में आ जाएगी। हालांकि यूपी ट्रिपल एस सी की अगर हम बात करें तो यूपी ट्रिपल एस सी जो है काफी लेट लतीफ पेपर करवाने के लिए जानी जाती है। आपने देखा होगा कल भी दो बड़ी परीक्षाओं जिसमें अनुदेशक भी शामिल था, उस परीक्षा को कल स्थगित कर दिया गया। तो यूपी ट्रिपल एस सी कब कौन सी परीक्षा स्थगित कर दे इसके बारे में कोई भी सूचना किसी के पास नहीं होती है। इसीलिए यूपी ट्रिपल एस सी पेट की अगर हम विज्ञापन की बात करते हैं तो जून में या तो लास्ट जून तक आ सकता है, क्योंकि लास्ट जून लगभग चल ही रहा है, या फिर जुलाई के पहले हफ्ते में आ जाएगा। अगर जुलाई के पहले हफ्ते में नहीं आता है तो हो सकता है कि यूपी ट्रिपल एस सी पेट 2022 की जो परीक्षा है वो थोड़ी सी डिले भी हो जाए। ठीक है, हालांकि अभी डिले होने की कोई चांसेस नहीं है, अभी तो उम्मीद यही है क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी से जो अपडेट मिली है, जो छात्र वहां मिलने गए थे वहां यही बताया जा रहा है कि यूपी ट्रिपल एस सी पेट जो है उसका notification जून या जुलाई के पहले वीक में जारी कर दिया जाएगा। चलिए वहीं बात करते हैं हम जीडीएस भर्ती के बारे में। जीडीएस भर्ती की जब से cutoff आई है, जब से रिजल्ट आया है, सभी के पैरों तले जो है जमीन खिसक गई है, क्योंकि 100 में 110 परसेंट, एक सौ तेरह परसेंट तक cutoff गई है। तो यहाँ पर एक अपडेट आई है कि ग्रामीण डाक सेवक के रिजल्ट में 375 को 100 परसेंट अंक। पटना से अपडेट है कि डाक विभाग की ओर से जारी ग्रामीण डाक सेवकों के रिजल्ट में 375 अभ्यर्थियों को 100 फीसदी अंक देने का मामला सामने आया है। इसके बाद रिजल्ट पर सवाल उठ रहे हैं। 20 जून को निकाले गए रिजल्ट में बिहार के नौ सौ चौरासी अभ्यर्थी सफल हुए। रिजल्ट में सफल अभ्यर्थियों के कागजात के सत्यापन का काम 5 जुलाई से शुरू होगा। रिजल्ट में सभी आवेदकों को अट्ठानवे से लेकर 100 फीसदी अंक दे दिया गया है।
इस कारण रिजल्ट आने के बाद अभ्यर्थियों के बीच चर्चा का विषय बना हुआ है। कई अभ्यर्थी रिजल्ट को कोर्ट में चुनौती देने की तैयारी में भी जुट गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कोर्ट में भी जाने की बात की जा रही है। दरअसल ग्रामीण डाक सेवकों की नियुक्ति मैट्रिक के रिजल्ट के आधार पर होती है। विशेषज्ञों के अनुसार रिजल्ट में सफल अभ्यर्थियों को मैट्रिक में भी सौ फीसदी अंक दिया गया होगा, तभी ग्रामीण डाक सेवक के रिजल्ट में सौ फीसदी अंक दिया गया है। ऐसा एक दो अभ्यर्थियों के केस में ही हो सकता है। तीन सौ पचहत्तर अभ्यर्थियों के साथ ऐसा संभव नहीं है। बिहार बोर्ड में पिछले दस सालों में किसी भी परीक्षार्थी का सौ प्रतिशत अंक नहीं आया है। ऐसे में ग्रामीण डाक सेवकों का रिजल्ट सवालों के घेरे में है। यहाँ पर बताया गया है कि सौ, यानी कि अगर आपके हाई स्कूल में हंड्रेड परसेंट है और हंड्रेड परसेंट का हंड्रेड परसेंट कटाव गई है, मतलब ये एक सोचने वाली बात है। और केरला जैसे कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर हाई स्कूल में एक सौ तेरह परसेंट कटाव गई, मतलब ये समझ से बाहर है कि सौ परसेंट तो चलो हो सकता है इक्का दुक्का लोगों के आ भी जाएं, लेकिन एक सौ तेरह परसेंट कैसे लोगों के आ सकते हैं भाई, ये गलत बात है। और इसमें जो है जांच जो है शुरू कर दी गई है, गड़बड़ी की विभागीय स्तर पर जांच शुरू है। बता दें कि जब से ग्रामीण डाक सेवकों की बहाली की प्रक्रिया ऑनलाइन हुई है, गड़बड़ी उजागर होती रही है। मिली जानकारी के अनुसार रिजल्ट में गड़बड़ी को लेकर विभागीय स्तर पर जांच शुरू हो गई है। तो उम्मीद है कि इसका रिजल्ट जो है दोबारा आएगा और इनको संशोधन करना ही होगा। अगर नहीं संशोधन करेंगे तो छात्र इसको लेकर के निश्चित रूप से ही कोर्ट जाएंगे, क्योंकि कुछ छात्र ऐसे हैं जिनके पंचानवे परसेंट थे और वहां पर उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, छियानवे परसेंट वालों का नहीं हुआ है। और सबसे बड़ी बात यह कि यार सौ में सौ परसेंट कटाफ कैसे जा सकती है, एक सौ तेरह परसेंट कटाफ कैसे जा सकती है। तो इसका जो है दोबारा रिजल्ट जो है आ सकता है। हालांकि मैं तो यही चाहूंगा कि जीडीएस भर्ती का जो है परीक्षा हो तो ज़्यादा अच्छा है, मेरिट पर भर्ती नहीं होनी चाहिए इसकी। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में। अगली अपडेट है जीआईसी प्रवक्ता हिंदी का अंतिम परिणाम जारी, 119 का चयन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बुधवार रात राजकीय इंटर कॉलेज में प्रवक्ता परीक्षा 2020 के प्रवक्ता हिंदी पुरुष या महिला मुख्य परीक्षा का अंतिम परिणाम जारी कर दिया है। इसमें अट्ठानवे पुरुष और इक्कीस जो है महिला अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। इसके लिए मुख्य परीक्षा 13 मार्च 2022 को हुई थी। परिणाम आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। परीक्षा नियंत्रक अरविंद कुमार मिश्रा के मुताबिक प्रश्नगत परीक्षा का परिणाम पूर्णतः औपबंधिक है। अभ्यर्थियों के मूल प्रमाण पत्र आदि के सत्यापन के उपरांत सही पाए जाने की संस्तुति पत्र प्रेषित किए जाएंगे। प्रमाण पत्र सत्यापन की सूचना के बाद में विज्ञप्ति के माध्यम से दी जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रवक्ता का जो रिजल्ट है वो कल जारी कर दिया गया है, जिसमें 119 अभ्यर्थी चयनित हुए हैं। वहीं पर एक अगली अपडेट है और अगली अपडेट क्या है देख लेते हैं। यहाँ पर नियुक्ति के छह माह बाद भी नहीं मिली नौकरी, आयोग पर प्रदर्शन। स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा में चयनित अभ्यर्थी परिणाम जारी होने के छह माह बाद भी नियुक्ति न मिलने से अभ्यर्थियों में नाराजगी है। बुधवार को अभ्यर्थियों ने लोक सेवा आयोग गेट पर नारेबाजी की। अभ्यर्थियों का कहना है कि चयनितों में अधिकतर संविदा पर कार्य कर रहे हैं। एनओसी देने के बाद वह नौकरी भी छोड़ दी। ऐसे में उनके सामने आर्थिक संकट गहरा गया है। आयोग ने स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा 2021 की लिखित परीक्षा 3 अक्टूबर 2021 में कराई थी। अंतिम परिणाम जो है 4 जनवरी 2022 को जारी हुआ था। 3014 अभ्यर्थी इसमें सफल हुए थे। परिणाम जारी होने के बाद आयोग की ओर से चयनित अभ्यर्थियों के प्रपत्रों की जांच भी करा ली गई, लेकिन इस प्रक्रिया के छह माह बाद भी इन्हें अभी तक नियुक्ति नहीं मिल पाई है। चयनित अभ्यर्थियों का कहना है कि चयनित लगभग छह महीने से नियुक्ति से वंचित है। अधिकतर संविदा पर काम कर रहे थे। आयोग की ओर से एनओसी मांगे जाने पर नोटिस देकर त्यागपत्र दे दिया। ऐसे में चयनित उम्मीदवार आर्थिक और मानसिक तनाव का सामना कर रहे हैं। यहाँ पर छात्रों ने यह कहा कि सब कुछ सही होने के बाद भी हमें नियुक्ति नहीं दी जा रही है और हम लोग जहाँ पर पहले काम कर रहे थे वहाँ पर भी हमने जो है इस्तीफा दे दिया है, रिजाइन दे दिया है। ऐसे में ना हम वहाँ के रहे ना यहाँ के रहे। ऐसे में आर्थिक संकट आ चुकी है। ये छात्र काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं और अपनी अपनी मांगों को रख रहे हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।